नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन से जो वैकेंसी आई है STENOGRAPHER की, उसके बारे में यहाँ पे डिटेल में चर्चा करेंगे। कितनी वैकेंसी है, क्या सिलेबस रखा गया है, कितनी सीट है, पे लेवल क्या रखा गया है, एज क्या रखी गई है, फीस क्या मांगी गई है, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे वन बाई वन चर्चा करते चलेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, सब कुछ आपका सारा डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये आपका ग्रुप सी लेवल की वैकेंसी है और आपका ये एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन EPFO से वैकेंसी आई है, ठीक है। इसमें दो टाइप की वैकेंसी है, एक तो STENOGRAPHER, दूसरा एसएसए है। तो इस वीडियो में हम लोग STENOGRAPHER के बारे में बेसिकली चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेट के बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट डेट रखा गया। और एक चीज़ और बता दूं कि एक कैंडिडेट केवल एक ही फॉर्म अप्लाई करेगा, ठीक है। एक से ज़्यादा अगर अप्लाई करता है तो जो लास्ट वाला फॉर्म होगा उसी को फाइनल माना जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, केवल आपको एक फॉर्म अप्लाई करना है। अगर कुछ मान लो बाई the way गलती से भी गलती हो जाती है तो उसके करेक्शन का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। 27 अप्रैल से 28 अप्रैल के बीच में आप उसमें संशोधन कर सकते हैं, लेकिन आप फॉर्म भरते समय बेहद सावधानी के साथ भरिएगा ताकि कहीं भी कोई भी गलती का चांस ना रहे। दोस्तों बता दूं कि ये लेवल 4 की वैकेंसी है और इसमें <coughs> आपका जो पे लेवल होगा 25,500 से 81,100 होगा, ठीक है। ये आपका बेसिक होगा। उसके बाद इसमें T A D A H R A जो भी मिलता है वो सारा कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। स्टार्टिंग जो डेट है आपका 27 तारीख से स्टार्ट हो रहा है और 26 अप्रैल तक चलेगा। आपको लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है। अगर आपके पास एलिजिबिलिटी है और आप शॉर्ट हैंड सीख रहे हैं, तैयारी करते हैं, तो आप फटाफट से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप इंग्लिश वाले हों या हिंदी वाले हों, दोनों के लिए मौका है, ठीक है। आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। फीस की चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। तो फीस जो है आपका पता है कि आपको एस सी, एस टी, महिला कैंडिडेट और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं रखा गया है। बाकी जनरल और ओबीसी के लिए 700 रुपया प्लस बैंकिंग चार्ज यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। और करेक्शन के लिए अगर मान लो बाई the way कुछ गलती हो जाती है तो आप करेक्शन कर पाएंगे 27 और 28 अप्रैल को। और इसके एडमिट कार्ड के बारे में आपको अलग से बताया जाएगा कि कब आपका इसका एग्जाम होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, इसके बारे में अलग से सूचना दी जाएगी। फिलहाल अभी आप फॉर्म भर के अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। दो चरणों में इसका एग्जाम होगा। पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जो कंप्यूटर यानी कि जैसे आपने SSC STENOGRAPHER दिया सेम उसी प्रोसेस में है, ठीक है। तो जो कंप्यूटर वाला टेस्ट क्वालिफाई करेंगे यानी कि जो रिटर्न क्वालिफाई करेंगे उन्हीं को स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और बता दूँ कि स्किल टेस्ट आपका केवल क्वालिफाइंग नेचर है, उस पर कोई नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। विदिन इतने परसेंट मिस्टेक के अंदर आपको पास करना है, ठीक है। तो आ, जो आपका जो फाइनल मेरिट बनेगा वो आपके रिटर्न पे ही बनेगा। तो आपको स्किल टेस्ट के साथ साथ रिटर्न पे भी बराबर फोकस रखना है, ठीक है। आ, सुनहरा मौका है और आप चाहे तो इसका फ़ायदा ले सकते हैं अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पे बता दूं कि पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फेज 1 होगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपका शॉर्ट हैंड टेस्ट यानी कि सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा। सेकंड स्टेज में आपका 10 मिनट का डिक्टेशन होगा, 80 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से बोला जाएगा और उसको मैटर को ट्रांसक्राइब करने के लिए इंग्लिश वाले को ट्रांसक्राइब इंग्लिश वाले को मिलेगा 50 मिनट्स और हिंदी वाले को मिलेगा 65 मिनट्स, ठीक है। तो आप जिस लैंग्वेज में फॉर्म अप्लाई करेंगे उसी लैंग्वेज में आपको शॉर्ट हैंड टेस्ट देना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। नहीं तो आप पता चले सी से कर रहे हो हिंदी में और भर दिए इंग्लिश में, तो फिर बाद में चेंजिंग नहीं हो पाएगी, तो इस बात को ध्यान रखिएगा फॉर्म भरते समय। यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसी दिया गया है कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो एक सौ पचासी पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिवाइड किया गया है, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, आप इसको देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देख लेते हैं कि क्या एज क्राइटेरिया रखा गया है, ठीक है। और स्किल टेस्ट का तो हमने पहले ही बता दिया कि दस मिनट का डिक्टेशन होगा, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया यानी कि बारहवीं पास कर लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। और आपसे कुछ नहीं मांगा जा रहा है, केवल बारहवीं पास हैं और आपको शॉर्ट हैंड आती है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप बारहवीं के एग्ज़ाम दे रहे हैं, अपीयरिंग में हैं, तो आप नहीं भर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे 3.3 नंबर देखिए तो वहाँ पे लिखा गया अगर आपका रिजल्ट वेटिंग में है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं, ठीक है। रिजल्ट आपके पास है बारहवीं का तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। पहले रिटर्न होगा, रिटर्न पास करने के बाद आपका शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा। शॉर्ट हैंड टेस्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अगले चरण की ओर बढ़ते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए थोड़ा सा फास्ट चलेंगे। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों एज लिमिट और एलिजिबिलिटी की, ठीक है। तो एज लिमिट जो आपकी रखा गया है वो अट्ठारह मिनिमम होना चाहिए, अट्ठारह साल के मिनिमम और सत्ताईस साल के होने चाहिए। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे तीन साल, पाँच साल, आठ साल, दस साल, जो भी जिस कैटेगरी में छूट मिलता है वो यहाँ पे दिया गया, आप देख सकते हैं किस कैटेगरी में है, ठीक है। और आपका जो सर्टिफिकेट लगेगा सेंट्रल गवर्नमेंट वाला लगेगा, यानी कि भारत सरकार वाला लगेगा, ठीक है, चाहे जो भी आपके पास हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए एज रिलैक्सेशन कितना दिया गया है ये भी यहाँ पे दिया गया है। आगे दोस्तों बात करते हैं और यहाँ पे देखिए पचपन पेज का नोटिफिकेशन दिया गया है। रिजर्वेशन के बारे में यहाँ बात किया गया है कि कौन सा रिजर्वेशन रूल यहाँ पे फॉलो हो रहा है। फिलहाल हम लोग बात करते हैं, आगे पहुँच के सिलेबस देख लेते हैं, सिलेबस क्या रखा गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे <clears throat> सिलेबस की बात करें दोस्तों तो जैसे आपका एसएससी का सिलेबस होता है सेम वही पैटर्न रखा गया है। यहाँ पे पचास क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होंगे, पचास क्वेश्चन आपके जीएस के होंगे, ठीक है, जिसमें आपका including computer awareness, general awareness सब कुछ होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन चार नंबर का है, ठीक है। दो सौ क्वेश्चन होंगे, आठ सौ रैंक होंगे, मतलब आठ सौ नंबर होंगे, ठीक है। दो घंटे का पेपर होगा। तो <clears throat> सभी लोग इसकी तैयारी स्टार्ट कर दी, यानी कि अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सेम वही पैटर्न यहाँ पे भी रखा गया है, अलग से सिलेबस में कुछ परिवर्तन नहीं किया गया है। प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर के होंगे, यहाँ पे बता दिया गया है, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे क्वेश्चन, मल्टीपल चॉइस के रहेंगे। The question will be sent both language में होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगे, लेकिन इंग्लिश वाला केवल इंग्लिश में ही रहेगा, ठीक है। और the marks obtained in the phase one will be consider for the final selection and merit. मैंने बता दिया कि आपका शॉर्ट हैंड में कोई नंबर नहीं मिलेगा, आपका फाइनल सिलेक्शन मेरिट में आपने रिटर्न में जितना नंबर खींचे रहेंगे वही आपके काम आएगा। टोटल जो है आपका दस मिनट का सॉरी आठ सौ नंबर का पेपर होगा, ठीक है। दस गुना कैंडिडेट जो है यहाँ पे क्वालिफाई कराए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए, ठीक है। जो स्किल टेस्ट में पास होंगे फिर उसी हिसाब से इनका डीबी होकर फिर फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। स्किल टेस्ट के बारे में मैंने बता ही दिया है, ठीक है। जो आपका शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा वो कंप्यूटर पे होगा, दस मिनट का डिक्टेशन बोला जाएगा, चाहे आप हिंदी में हो या इंग्लिश में हो। हिंदी में हो तो ट्रांसक्राइब करने के लिए पैंसठ मिनट का टाइम मिलेगा, इंग्लिश में है तो पचास मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए नोट में लिखा गया है कि स्किल टेस्ट आपका केवल क्वालिफाइंग नेचर होगा, ठीक है, साफ साफ दिया गया है। बाकी अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए आंसर की वगैरह ये लिंक दिया गया है, जब आपका आंसर की आएगा तो यहाँ पे ये दिया गया है, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट है तो यहाँ पे चैलेंज कर पाएंगे, पाँच सौ रुपये उसके लिए फ़ीस रखा गया है, ठीक है। तो कोशिश करिए कि चैलेंज करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। और बस मेन जो मेन मेन टॉपिक था वो उसके बारे में हमने चर्चा कर लिया, ठीक है। एज क्राइटेरिया क्या रखी गई है, आपका सिलेबस क्या है, कब से फॉर्म अप्लाई हो रहा है, फीस कितनी रखी गई है, सिलेबस क्या है, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पे डिटेल में चर्चा कर लिया। बाकी ये जो पचपन पेज के नोटिफिकेशन है आप इसको विधिवत पढ़ लीजिए, यानी कि पहले से अगर आप जॉब वगैरह में हैं तो आपको अपने डिपार्टमेंट में इंफॉर्मेशन करना होगा ताकि डॉक्यूमेंट के समय आपको एनओसी मिल जाए, ठीक है। नहीं तो आपको फिर एग्ज़ाम देने से कोई फ़ायदा नहीं हो पाएगा। और आपको फॉर्म भरते समय अपना पूरा डिटेल एकदम सही सही देना है, ठीक है, सही सही और सावधानी के साथ एकदम सही डिटेल भरना है ताकि फॉर्म अच्छे से सबमिट हो और आप अच्छे से तैयारी करके पास हो सकें, ठीक है। बाकी यहाँ पे जनरल गाइडेंस बहुत कुछ दिया गया है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में क्या क्या लाना है क्या नहीं लाना है। ये देखिए यहाँ पे फॉर्म वन रजिस्ट्रेशन भी भर के दिखा दिए हैं कैसे कैसे आपको भरना है, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। भरने के बाद यहाँ पे देखिए फ़ीस की चार्ज करेगा और जो बैंकिंग चार्ज है उसका भी चार्ज दिया गया है, ज़्यादा बैंकिंग चार्ज नहीं है, फिलहाल फ़ीस ही ज़्यादा इन्होंने सात सौ रुपये रखा है। बाकी सेंटर की बात यहाँ पे कुछ कंप्लेन नंबर भी दिए गए हैं, अगर कुछ डाउट है तो आपके हेल्प नंबर भी दिए गए हैं, यहाँ पे हेल्प डेस्क सहायता ले सकते हैं। और जो आपके बात करें कि एग्ज़ाम सिटी की, तो देखिए एग्ज़ाम सिटी के लिए इन्होंने बहुत सारे एग्ज़ाम सिटी का यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, लगभग तैंतालीस पैंतालीस सत्तावन एग्ज़ाम सिटी इन्होंने दे रखा है, अपने चॉइस के हिसाब से आप भर सकते हैं, ठीक है। आप किसी भी स्टेट से हैं, महिला हैं या पुरुष हैं, कहीं इससे भी हैं, ठीक है, भारत से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी यहाँ पे एक जो है आपके सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का लगेगा, ओबीसी का जैसे तो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला लगेगा, वो फॉर्मेट दिया गया, वो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया, अगर आपने नहीं बनाया तो बनवा लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। तो हमें लगता है कि वीडियो में सब कुछ हमने डिटेल में चर्चा कर दिया है, फिर भी आपके मन में कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। देखिए यहाँ पे थंब इंप्रेशन की तरह ये सब दिया गया है, बहुत सारा फॉर्मेट और अक्षर दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद जय भारत।